क्या आप जानते हैं लीची का फल बेहद गुणकारी होता है और लीची खाने के फायदे हैं अनेक। तो आइए जानते हैं हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, लीची का फल खाने में बेहद स्वादिष्ट और रस से भरा होता है। इसमें potassium, carbohydrate, fibre, vitamin C, iron, vitamin B six और मैग्नीशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं। लीची को खाने से सेहत दुरुस्त बनी रहती है और शरीर की रक्षा अनगिनत रोगों से होती है। लीची खाने के बेहतरीन फायदे हैं। आइए बताते हैं आपको इन्हीं के बारे में। सबसे पहली बात ये कि अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आप लीची खा सकते हैं। लीची के अंदर फाइबर उच्च मात्रा में पाया जाता है, जिसकी वजह से भूख ज्यादा नहीं लगती और लीची के अंदर पानी भी अधिक होता है। इसे खाने से शरीर में फैट नहीं बनता, साथ ही इसमें कैलोरीज भी बहुत कम होती हैं। जो लोग अपना वजन कम करने में लगे हुए हैं वो लोग डाइट में इस फल को शामिल कर लें। लीची खाने के फायदे अस्थमा के रोग के लिए भी फायदेमंद है। अस्थमा की बीमारी से ग्रस्त लोग इस फल का सेवन जरूर करें। इस फल को खाने से अस्थमा की बीमारी को ठीक किया जा सकता है। अस्थमा के अलावा ये ब्लड का सर्कुलेशन भी सही करती है। आप अगर अपनी इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं तो लीची का सेवन जरूर करें। प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने पर शरीर को आसानी से कई रोग लग जाते हैं, इसलिए जरूरी है कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत हो, आपके शरीर की रक्षा बीमारियों से हो। लीची के अंदर एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होता है जो शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने का कार्य करता है। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर से परेशान हैं तो भी लीची का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके हाई बीपी को कम करने में मदद करेगी। पाचन क्रिया को बेहतर बनाना चाहते हैं तो भी लीची का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कई तरह के एंजाइम्स होते हैं जो आपकी पाचन क्रिया को ठीक करने में मदद करते हैं। और हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी लीची का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मैग्नीशियम, फास्फोरस, आयरन जैसे तत्व होते हैं। ये सभी तत्व हड्डियों को मजबूती प्रदान करते हैं। इसलिए जिन रोगों को लीची दूर कर सकती है उनमें से एक है हड्डियों की कमजोरी। अगर आप अपनी झुर्रियां ठीक करना चाहते हैं या फिर मुहासे भगाना चाहते हैं तो भी लीची का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं जो कि आपकी स्किन के लिए फायदेमंद है। बालों के लिए भी लीची फायदेमंद है। जी हाँ, अगर आपके बाल आसानी से लंबे नहीं होते या फिर आपके बाल रूखे सूखे झड़ते रहते हैं तो भी लीची फायदेमंद है। लीची का सेवन करने के अलावा आप चाहें तो इसका हेयर पैक भी अपने बालों पर लगा सकते हैं। लीची को अच्छी तरह से पीस लें और इसमें एलोवेरा जेल मिलाएं और इसे अपने बालों पर लगाएं। इससे आपके बाल चमकदार और मजबूत बनेंगे। याद रखें कि लीची को खाने के लिए हमेशा सही समय माना जाता है दोपहर का। सुबह सुबह खाली पेट लीची का सेवन बिल्कुल ना करें। लीची का सेवन अगर शुगर मरीज हैं तो ना करें, क्योंकि लीची में शुगर लेवल बढ़ाने के गुण होते हैं। तो दोस्तों, ये तो थे लीची के गुणकारी फायदे।